हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी meen rashi या मीन लग्न है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि हम बात करने वाले हैं केतु महाराज की। केतु महाराज और राहु महाराज दोनों मिलकर आपके जीवन में बहुत ज़्यादा समस्याएं पिछले 16 से 18 महीनों में उत्पन्न की। अब केतु का राशि परिवर्तन होने वाला है, राहु का भी। तो ये पिछले 16 से 18 महीने में जो समस्याएं उत्पन्न की उनसे अब आपको छुटकारा मिलने वाला है। लाइफ में बहुत बड़ा U turn आने वाला है। क्या आएगा, कैसे आएगा, हम जानेंगे। तो यहाँ पर आपके ये अष्टम भाव में विराजमान थे केतु, और यहाँ पर बैठ के आपके जीवन में भय, आपके जीवन में एक अनजाना भय ला रहे थे। कभी चोट चपेट लगना, कभी आप यात्रा कर रहे हैं वहाँ पर समस्याएं होना, ये सब एक कर रहे थे। साथ में ये द्वादश भाव में दृष्टि डाल के व्यय की स्थिति पैदा किए। यहाँ पर केतु महाराज ने बेवजह के खर्च, खासकर रोगों से संबंधित समस्याएं उत्पन्न करके और रोगों में पैसा यहाँ पर खर्चा करवाया। इन्होंने हर एक बीमारी गई, एक समस्या गई कि दूसरी समस्या आई। खासकर सर से संबंधित समस्याएं, मानसिक टेंशन देना और आंखों से संबंधित समस्याएं भी इन पिछले 18 महीनों में केतु ने आपको दिया। साथ में बेवजह के खर्च, आप जा रहे थे प्लानिंग करके कि चलो मैं हज़ार रुपये में अपना ये काम कर लूँगा, परंतु वहाँ चार हज़ार खर्चे हुए। अर्थात कहने का मतलब ये कि आपने जो सो, सोचा था कि हम ये काम ऐसे करेंगे, पर उसमें कुछ न कुछ खराबी हो जाना, आपके स्वास्थ्य में कमी हो जाना, कुछ ऐसे कारण बन रहे थे कि पैसे बेफजूल में खर्च हो रहे थे। साथ में उन लोगों के जीवन में भी संघर्ष आया जो लोग विदेश यात्रा करना चाहते थे, क्योंकि ये विदेश यात्रा का भी भाव होता है। तो विदेश यात्रा या तो आप कर नहीं पाए, आपने बहुत कोशिश की, या तो वीज़ा नहीं बना, या कभी फ्लाइट ही कैंसिल हो गई, या कुछ न कुछ कारण बन के आप नहीं जा पाए, या आप गए किसी तरह बहुत संघर्ष करने के बाद। तो फिर आप यदि अभी विदेश में हैं कहीं और आपने इन पिछले 16 से 18 महीनों के बीच में यदि यात्रा की है तो आप ज़रूर बताइएगा कि आपके जीवन में ज़रूर संघर्ष की स्थिति वहाँ पर हुई होगी। आप जो चाह रहे थे करना, जैसा आप करने के लिए आपने प्लानिंग बनाई थी कि हम जाके ऐसे ऐसा करेंगे, वो कोई भी काम समय पे नहीं हो पा रहा होगा। और कई तरह की समस्याएं बेवजह कारण, जिनका कोई मतलब ही नहीं, वो ऐसे कारण उत्पन्न हो रहे थे। और यहाँ पर केतु महाराज आपके अष्टम भाव में विराजमान होके द्वितीय भाव में भी दृष्टि डाल रहे थे।
तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा समस्याएं, घर परिवार का सहयोग ना मिलना और पैतृक संपत्ति से संबंधित समस्याएं होना, साथ में यहाँ पर यह मंगल की राशि है तो आपके जोश में भी कमी लाना और कई तरह की ऐसी स्थिति बन जा रही थी कि आपको क्रोध बहुत ज़्यादा आ रहा था, गुस्सा, जो कि ये meen rashi के लोग हैं, देवगुरु बृहस्पति की राशि है और ये ज्ञानी भी बहुत होते हैं, ये होशियार भी बहुत होते हैं। इनके अंदर एक बहुत बड़ा गुण होता है, अपना काम कैसे निकालना है वो जानते हैं। हाँ, ये है कि ये थोड़ा इनके अंदर दया का भाव भी अंदर होता है, बाहर से भले ना दिखे पर अंदर दया होती है। अंदर हर एक व्यक्ति के ऊपर ये सोचते हैं कि चलो इसका काम तो बन जाए, परंतु पहले एक आपने सुनी होगी बात कि भगवान सबका कल्याण करना परंतु शुरू मुझसे करना, ये इनका स्वभाव होता है। यदि आपकी meen rashi है या लग्न है तो आप बताइएगा कमेंट करके कि ऐसा होता कि नहीं कि आप हर एक काम में सबसे पहला मेरा काम कैसे बने, यदि मेरा इसमें फ़ायदा है तो मैं ये काम करूँगा, ना इसमें फ़ायदा नहीं तो फिर जाने दो। meen rashi के लोग या लग्न के लोग हमेशा अपना फ़ायदा हर एक काम में देखते हैं, परंतु कभी-कभी ये इतने ज़्यादा निस्वार्थ भी हो जाते हैं कि लगेगा कि इनके जैसा कोई व्यक्ति त्याग कर ही नहीं सकता है, क्योंकि ये देवगुरु बृहस्पति की राशि है, इनके अंदर ज्ञान भरा है, इनको आप बेवकूफ़ नहीं बना सकते हो। हाँ, अब ये है कि दया का भाव है तो कभी-कभी लगेगा कि अरे ये बेवजह खर्चा जब करने लगेंगे तो बहुत कर देंगे, और कभी फिर नहीं करेंगे तो चलो एक रुपये भी खर्चा नहीं करना है। और दया का भाव इनके अंदर होता तो लगेगा कि चले ये बेवकूफ़ आदमी, हमने इसको बेवकूफ़ बना दिया, पर आप बनाया नहीं आपने बेवकूफ़, ये आपके ऊपर दया कर रहे हैं, इसकी वजह से आपकी हेल्प करना चाहते हैं और हेल्प कर रहे हैं। परंतु यदि जिस समय इनको लगा कि आप समझ रहे हो कि ये बेवकूफ़ हैं, उसी दिन आपकी ऐसी स्थिति बना देंगे कि आप खुद तबाह हो जाओगे। तो meen rashi के लोग बहुत ज़्यादा होशियार और बहुत ज़्यादा अपना काम बनाने वाले लोग होते हैं। परंतु इन 16 से 18 महीनों में राहु और केतु ने आपने बहुत प्रयत्न की, इतनी बढ़िया स्थिति होती है, फिर भी देवगुरु बृहस्पति की जैसे मैंने बताया राशि है, फिर भी आप परेशान रहे। अब एक और भी बात है कि ये आपके चतुर्थ भाव में दृष्टि डाल के माता के स्वास्थ्य में समस्याएं, मित्रों का सहयोग ना मिलना, और साथ में यदि आपने यात्रा की या प्रॉपर्टी या गाड़ी वाहन से संबंधित काम किया वो नहीं बन पाए और वहाँ पर समस्याएं अड़चने आती रहीं, आपके सुखों में जैसे ग्रहण लग गया हो ऐसी स्थिति बनती रही। परंतु एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह है संभव है कि कुछ लोग अब वीडियो पहले ही देख के छोड़ दिए होंगे, वो कमेंट करेंगे कि हाँ ऐसा हुआ नहीं हुआ, ऐसा करेंगे। परंतु यहाँ पर मूल बात है कि केतु महाराज जिस राशि में बैठते हैं उसका जो अधिपति है उसके अनुसार फल देते हैं। तो ये तुला राशि अर्थात शुक्र की राशि में विराजमान थे, तो ये शुक्र के अनुसार भी रिजल्ट दे रहे थे। अब यदि आपकी जन्म कुंडली में शुक्र की स्थिति बढ़िया है, केतु की स्थिति बढ़िया है, तो फिर ये रिजल्ट आपको विपरीत मिले होंगे। जो मैं बताया कि ये समस्याएं हुई तो वो समस्याएं या तो बहुत कम हुई होंगी जिससे आपको मालूम नहीं पड़ रहा होगा, या ये समस्याएं नहीं हो, हुई होंगी, क्योंकि केतु का एक बहुत अजीब स्वभाव है, और अच्छा भी कहा जाए बुरा भी कहा जाए तो दोनों है कि जब केतु किसी को रिजल्ट देने लगता है, जैसा भी रिजल्ट अच्छा देने लगा तो बहुत अच्छा देगा, जब बुरा देने लगा तो बहुत बुरा देगा, त्राही त्राही करवा देता है। फिर केतु केतु राहु और शनि ऐसे ग्रह हैं और मंगल भी, कि जब रिजल्ट देते हैं तो या तो छप्पर फाड़ के देते हैं, और ख़ासकर ये केतु राहु के ऊपर बहुत ज़्यादा और शनि के ऊपर डिपेंड करता है। ये जब रिजल्ट देंगे तो बहुत अच्छा देंगे या तो बहुत बुरा देंगे, आपको फिर लाइन में लाने के बाद ही छोड़ते हैं। तो ये स्थिति दो में से कोई बनी होगी, कमेंट करके बताइए क्या स्थिति बनी। और पार्ट टू बहुत जल्दी आने वाला, जिसमें राहु और केतु क्या रिजल्ट आपको देंगे, आपके लाइफ में क्या बदलाव आएगा, वो दोनों का फलादेश एक साथ ही रहेगा। और उसमें हम उपाय भी जानेंगे जो जीवन में संघर्ष समस्याएं हैं उससे कैसे छुटकारा मिलेगा आपको। तो देखा जाए तो जीवन में ये संघर्ष समाप्त होने वाला है और गुरु की भी वीडियो आने वाली है, तो थोड़ा इंतजार करिएगा, कमेंट करिएगा पार्ट टू आप देखना चाहते हैं या नहीं। तो इस चैनल में इसी तरह की वीडियो मिलती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यदि फेसबुक में देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।